हेलो दोस्तों, मैं रामव्यास यादव, आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में सभी का स्वागत है। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हमारे सदस्य बन चुके हैं, सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं अभी आप लोग के लिए मैं MCQ क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं और आप लोग लाइव क्लास जो है अभी पोस्टपोन किए हुए हैं मैं किसी कारणवश, तो बहुत जल्द मैं आप लोग के लिए लाइव क्लास लेकर आ रहा हूँ और सारा आप लोग को क्लासेस में कराऊंगा। तो चलिए आज मैं आपके लिए फटाफट हंड्रेड क्वेश्चन आज पढ़ करके समाप्त करते हैं, रिवीजन करते हैं, जिससे कि आप लोग को हर एग्जाम में बहुत ही लाभदायक और रामबाण की तरह लाभ मिलेगा, आपको काम करेगा ये क्वेश्चन, MCQ क्वेश्चन। चलिए तो आइए टाइम को बिना गंवाते हुए क्वेश्चन आज का MCQ क्वेश्चन जो प्रोवाइड करवा रहा हूँ मैं उस पर ध्यान देता हूँ। तो देखिए उसके पहले दोस्तों अगर चैनल पर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि सारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ ले सके। दोस्तों अपने दोस्तों के साथ जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि आपको दोस्तों को भी लाभ मिल सके। दोस्तों आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या बोलता है। तो आइए सारा क्वेश्चन ध्यान देंगे, देखते हैं क्या बोलता है क्वेश्चन। दोस्तों रिवीजन करना है सारा क्वेश्चन। क्वेश्चन है पहला क्वेश्चन कि मशीनों को प्रतिदिन की जाने वाली देखभाल को कहते हैं, क्या कहते हैं? Routine maintenance. सिर्फ रिवीजन करना है और कुछ नहीं करना। सारा का सारा क्वेश्चन मैं रिवीजन करा रहा हूँ, जो कि सारा क्वेश्चन टेक्निकल एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, लोको पायलट के क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन है, सेल फेल जितने भी हैं सारा का सारा क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन पहले है दोस्तों, उसी क्वेश्चन को मैं लेकर आया हूँ। तो क्वेश्चन क्या है कि मशीनों की प्रतिदिन की जाने वाली देखभाल को कहते हैं रूटीन मेंटेनेंस। याद रखिएगा रूटीन मेंटेनेंस कहते हैं। दूसरा हमारा क्वेश्चन है कि पहले से तय कार्यक्रम के अनुसार की जाने वाली देखभाल को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस बोलते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अचानक मशीन खराब हो जाने पर जो देखभाल की जाती है उसे क्या कहते हैं? Break down maintenance. Break down maintenance, जो मशीन हमारा अचानक खराब हो जाता है उसको देखभाल की क्रिया को क्या बोलते हैं? ब्रेक डाउन मेंटेनेंस बोलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि निरंतर उत्पादन बनाए रखने के लिए मशीन की जरूरी है, क्या है भाई? प्रिवेंटिव मेंटेनेंस जरूरी है। निरंतर उत्पादन बनाए रखने के लिए मशीन की जरूरी है, कौन सी क्या जरूरी है भाई मशीन को? प्रिवेंटिव मेंटेनेंस जरूरी है, हमेशा उत्पादन, हमेशा उससे काम लेने के लिए। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन है कि जो मशीन पार्ट पहले खोला जाता है उसे असेंबल किया जाता है सबसे अंत में। याद रखिएगा कि मशीन का कोई भी अगर भाग हम खोलते हैं तो सबसे पहला पार्ट जो खुलता है वो सबसे लास्ट में फिट होता है, यानी सबसे अंत में। अगला क्वेश्चन है पार्ट खोलते समय लगाकर रखना चाहिए क्या? पहचान चिन्ह कि कौन सा कहाँ पे मशीन हमारा कौन सा नट कहाँ पे कौन सा फिट होगा, कहाँ पे टूल्स कहाँ पे कौन सा फिट होगा, याद रखना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मशीन सॉफ्ट को एक सीध में बांधने को कहते हैं एलाइनमेंट। मशीन सॉफ्ट को एक सीध में बांधने को कहते हैं एलाइनमेंट बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है किस टेस्ट में मशीन पर जॉब बांधकर देखी जाती है? किस टेस्ट में मशीन पर जॉब बांधकर देखी जाती है? तो dynamic machine test, dynamic machine test. चलिए इसी के साथ अगला देखते हैं भाग क्या बोलता है। अगला है कि मशीन के टेबल की लेवलिंग चेक की जाती है। मशीन के टेबल की लेवलिंग चेक की जाती है भाई डायल टेस्ट इंडिकेटर द्वारा, डायल टेस्ट इंडिकेटर के द्वारा लेवल हम लोग चेक करते हैं। अगला क्वेश्चन है ओवरहॉलिंग करने से बढ़ता है, क्या बढ़ता है? मशीन की शुद्धता और जीवन यानी लाइफ उसका बढ़ता है, शुद्धता बढ़ता है और जीवन उसका लाइफ बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है किसी जॉब को करने में कर्मचारी के द्वारा लिया गया समय का अध्ययन कहलाता है क्या? समय अध्ययन उसको बोलते हैं। किसी जॉब को करने में कर्मचारी जो वर्कर होता है उसके द्वारा लिया गया समय अध्ययन को कहते हैं समय अध्ययन, टाइम स्टडी। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है गति अध्ययन की नींव इस वैज्ञानिक द्वारा रखी गई थी, यानी किसके द्वारा रखा गया था? तो फ्रैंक गिलब्रेथ के द्वारा, फ्रैंक गिलब्रेथ के द्वारा रखा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि सभी सक्रियाओं परिवहन निरीक्षण देरी तथा भंडारण का ग्राफिक तथा काल क्रमानुसार प्रदर्शन करता है, क्या कहलाता है? प्रवाह प्रक्रम चार्ट, प्रवाह प्रक्रम चार्ट कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि विभिन्न सुविधाओं तथा शॉप से होकर पग पग पर जॉब के मूवमेंट का वर्णन इस सीट में रहता है, किसमें रहता है? मार्क शीट में रहता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रत्येक पग पर प्रयोग की जाने वाली मशीनों की विस्तृत सूचना का वर्णन इस सीट में रहता है, किसमें रहता है? सक्रिय सीट में, याद रखिएगा, किसमें रहता है? सक्रिय सीट में रहता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी जॉब पर की जाने वाली विभिन्न सक्रियाओं के विषय में विवरण इस सीट पर रहता है, यानी किस पे रहता है हमारा? अनुदेश कार्ड सीट पे रहता है। चलिए अगला ध्यान देते हैं क्या बोलता है। अगला है हमारा कि कर्मचारी के विशेष का अध्ययन किया जाता है गति विश्लेषण के द्वारा। कर्मचारी के विशेष यानी मोशन उसका अध्ययन किया जाता है गति विश्लेषण के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि एक ऑपरेशन चक्र से व्यर्थ समय की पहचान तथा विलोपन इसके द्वारा प्राप्त की जाती है, यानी किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? मानव मशीन चार्ट के द्वारा। एक ऑपरेशन चक्र में व्यर्थ समय की पहचान तथा विलोपन इसके द्वारा प्राप्त किया जाता है, यानी मानव मशीन चार्ट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि थेरविलिक्स कथन जिसको बोलते हैं, स्टेटमेंट्स है किसका? जॉब बनाते समय ऑपरेटर के हाथ का चलना, उसी को बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रक्रम प्लानिंग यानी प्रोसेस प्लानिंग के अंतर्गत होता है, क्या होता है भाई? कार्य के विवरण को विनिर्दिष्ट करना।
प्रक्रम प्लानिंग जो हमारा क्या है, कार्य के विवरण के विनिष्ट करना। अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पदार्थ निष्पादन तथा प्लांट लोकेशन इसकी संरचना पर निर्भर करते हैं। किसके संरचना पर निर्भर करते हैं भाई? ट्रेवल चार्ट पर निर्भर करता है, ट्रेवल चार्ट पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है कि ट्रेवल चार्ट इसके साथ बनाया जाता है, यानी किसके साथ बनाया जाता है? प्रवाह आरेख के द्वारा बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है गति अध्ययन, गति अध्ययन जिसको बोलते हैं मोशन स्टडी में इसका विश्लेषण सम्मिलित है, यानी किसका विश्लेषण सम्मिलित है भाई? तो ऑपरेटर की सक्रियाएं सम्मिलित है। अगला क्वेश्चन है कार्य अध्ययन सबसे अधिक उपयोगी है कौन सा है भाई? जहां उत्पादन क्रियाएं भाग लेती है। कार्य अध्ययन यानी वर्क स्टडी सबसे अधिक उपयोगी, मोस्ट यूजफुल है जहां उत्पादन क्रियाएं भाग लेती है। अगला क्वेश्चन है कार्य अध्ययन में चिन्ह, ये जो हमारा सिंबल दिया हुआ है उसका अर्थ क्या है? भंडारण। ये जो हमारा सिंबल दिया हुआ है इस तरह, इसका मतलब है भंडारण, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कार्य अध्ययन में चिन्ह जो हमारा डी का है अर्थ क्या है? डी का अर्थ क्या है? देरी यानी डिले। कार्य के अध्ययन में चिन्ह जो हमारा डी अगर दिया हुआ रहता है उसका मतलब होता है डिले यानी देरी। अगला क्वेश्चन है <clears throat> कि कार्य अध्ययन में चिन्ह इसका मतलब क्या होता है? ये इस तरह जो सिंबल हमारा दिया हुआ है इसका अर्थ क्या होता है? यातायात, ट्रांसपोर्ट, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि कार्य अध्ययन में चिन्ह जो हमारा ये सिंबल दिया हुआ है इसका अर्थ क्या होता है? तो निरीक्षण होता है, इंस्पेक्शन, निरीक्षण इसको बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कार्य अध्ययन में चिन्ह ओ जो का अर्थ हमारा क्या होता है? सक्रिय यानी ऑपरेशन, सक्रिय को ऑपरेशन इंग्लिश में बोलते हैं। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गैंट चार्ट इस प्रकार सूचना प्रदान करता है, यानी किस प्रकार सूचना प्रदान करता है? प्रोजेक्ट शेड्यूल के द्वारा, प्रोजेक्ट शेड्यूल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि ट्रेवल चार्ट का प्रयोग किया जाता है कहाँ पे किया जाता है भाई? श्रमिक लागत कम करने के लिए ट्रेवल चार्ट का प्रयोग किया जाता है श्रमिक लागत कम करने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन प्लानिंग यानी प्रोडक्शन प्लानिंग का मुख्य उद्देश्य क्या है? आंसर हमारा होगा उत्पादन टारगेट तथा पूरा करना, डिस्पैच शेड्यूल पूरा करना, ये हमारा आंसर होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है कि शेड्यूलिंग होता है क्या होता है भाई? तो आंसर हमारा होगा सक्रिय के कम का जॉब के अनुसार तथा मशीन के अनुसार विवरण देना। याद रखिएगा शेड्यूलिंग का अर्थ, शेड्यूलिंग होता है क्या? इसका मतलब है सक्रिय के कर्म क्रम का जॉब के अनुसार तथा मशीन के अनुसार विवरण देना। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि शेड्यूलिंग तो हो गया था हमारा, उत्पादन का निरीक्षण कंट्रोल ऑफ प्रोडक्शन होता है। क्या होता है भाई? फ्लो अप के द्वारा, फ्लो अप के द्वारा कंट्रोल हम किसके द्वारा करते हैं? किसी भी नियम कानून किसी भी चीज़ को फ्लो अप के द्वारा हम लोग उसको नियंत्रण होता है। अगला क्वेश्चन है शेड्यूलिंग सूचना देता है। क्या देता है भाई शेड्यूलिंग सूचना? किसी समय के दौरान कब कार्य प्रारंभ करना चाहिए तथा कितना पूरा हुआ होना चाहिए, ये हमारा शेड्यूलिंग है। यानी किसी भी चीज़ को शेड्यूल अगर हम बनाते हैं तो कब शुरू हुआ, कब समाप्त होगा, कितना काम हुआ, ये हमारा शेड्यूलिंग सूचना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि रूटीन रूटिंग सलाह देता है। क्या देता है भाई? प्लांट में पदार्थ का प्रवाह, प्लांट में पदार्थ का प्रवाह देता है हमारा। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या बोलता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी भी उत्पादन कार्य के प्रारंभ व समाप्त होने के समय का निर्धारण कहलाता है शेड्यूलन, शेड्यूलन कहलाता है। किसी भी उत्पादन कार्य के प्रारंभ व समाप्त होने के समय का निर्धारण कहलाता है शेड्यूलिंग। चलिए अगला क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। एक ही प्रकार के सिमिलर उत्पादन का बृहत मात्रा में निर्माण कहलाता है। क्या कहलाता है? सतत उत्पादन। एक ही प्रकार के उत्पादन का बृहत मात्रा में निर्माण कहलाता है सतत उत्पादन। चलिए अगला क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। प्रक्रम नियोजन के अंतर्गत बहुत महत्वपूर्ण कार्य है पथ निर्धारण। प्रक्रम नियोजन के अंतर्गत बहुत महत्वपूर्ण कार्य है पथ निर्धारण। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि जिसके द्वारा यह निश्चय किया जाता है कि कौन सा कार्य कहाँ है और कैसे किया जाएगा कहलाता है पथ निर्धारण कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन नियोजन का अंतिम पद है अनुसूचन। क्या है? अनुसूचन है। उत्पादन नियोजन का अंतिम पद क्या है? अनुसूचन। अगला क्वेश्चन है कि अमुक कार्य कब किया जाएगा तथा किस क्रम में किया जाएगा यह तय किया जाता है अनुसूचन के द्वारा। किसके द्वारा? अनुसूचन के द्वारा किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन योजना का क्रियान्वयन सुनिश्चित होता है प्रेषण द्वारा। किसके द्वारा? प्रेषण के द्वारा। उत्पादन योजना क्रियान्वयन सुनिश्चित होता है प्रेषण के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि नियोजन द्वारा निर्धारित किए गए कार्यों का आरंभ करने का आदेश विभिन्न कार्यशालाओं एवं अधिकारियों को देना है तो प्रेषण का इसको अर्थ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रेषण का अर्थ बोलते हैं। चलिए फटाफट हम लोग रिवीजन करेंगे। ये रिवीजन क्लास चल रहा है, सारा क्वेश्चन आप लोग पढ़ लिए हैं। <clears throat> ये रिवीजन क्लास में आप लोग पूरा पूरा इसका फ़ायदा लें।
अगला हमारा है कि सतत सामग्री नियंत्रण में सामग्री का परीक्षण तब किया जाता है जब क्या होता है भाई। चलिए मिस प्रिंटिंग है, इसको रहने दीजिए। अगला क्वेश्चन है कि सामग्री प्रबंधन के अंतर्गत होता है क्या भाई? भंडारण का प्रभावी चालन। सामग्री प्रबंधन के अंतर्गत होता है भंडारण का प्रभावी चालन। चलिए अगला है तापीय शक्ति संयंत्र में कोयला यानी कोल हैंडलिंग प्लांट में बॉयलर बंकर तक ले जाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? पट्टावाहक, पट्टावाहक के द्वारा। तापीय शक्ति संयंत्र में कोयला कोयल हैंडलिंग प्लांट से बॉयलर बंक तक ले जाया जाता है, किसके द्वारा? पट्टावाहक के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन है, वह उस उपसकर जिसका उपयोग मोटर गाड़ियों, जहाजों व इमारतों पर भारी सामान चढ़ाने व उतारने में होता है, विंच क्रैप। विंच क्रैप वह उपकरण जिसका उपयोग मोटर गाड़ियों, जहाजों व इस्पातों पर भारी सामान चढ़ाने व उतारने में होता है, विंच क्रैप के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, यह युक्ति भी भारी सामान को ऊर्ध्वाधर दिशा को उठाने व उतारने पर कार्य करती है, वह ब्लॉक तथा टैकिल, ब्लॉक तथा टैकिल। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन पे हम लोग ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन है कि सामान को क्षैतिज दिशा में एक स्थान से दूसरे अभीष्ट स्थान तक स्थानांतरित किया जाता है, परिवहन युक्तियां कहलाता है। सामान को क्षैतिज दिशा में एक स्थान से दूसरे अभीष्ट स्थान तक स्थानांतरित किया जाता है, उसे परिवहन युक्तियां कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बड़े-बड़े ऐसे सामानों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित करने के लिए एक ऐसी युक्ति प्रयोग किया जाता है जो कि एक साथ कई बेलनों पर टिक सके, बेलन के बालक कहलाता है, बेलन वाहक कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इस्पात के कारखानों में लाल गर्म इस्पात के पिंडों का स्थानांतरण किया जाता है बेलन वाहकों द्वारा, बेलन वाहकों द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि चीनी मिलों में उपयोग किया जाता है छोटी विद्युत रेलगाड़ी। चीनी मिलों में उपयोग किया जाता है छोटी विद्युत रेलगाड़ी। अगला क्वेश्चन है कि रेखा संगठन लाइन ऑर्गेनाइजेशन को इस नाम से भी जाना जाता है, सैन्य संगठन, सैन्य संगठन के द्वारा जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सिविल अभियंत्रण निर्माण के लिए सबसे लोकप्रिय प्रकार का संगठन है कौन सा है? रेखा संगठन, रेखा संगठन है, लाइन ऑर्गेनाइजेशन। चलिए अगला क्वेश्चन है कि औद्योगिक अभियंत्रण के जनक कहलाते हैं गैंट। क्या कहलाता है? गैंट कहलाता है। कौन सा? औद्योगिक अभियंत्रण के जनक कहलाते हैं, गैंट कहलाते हैं। चलिए अगला है कि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में निम्न संगठन उपयुक्त समझा जाता है, रेखा तथा स्टॉप संगठन, रेखा तथा स्टॉप संगठन। चलिए इसी साथ हम लोग अगला क्वेश्चन पे ध्यान देंगे।
अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन लेआउट, उत्पादन लेआउट वहाँ प्रयोग किया जाता है जहाँ महंगी मशीनें प्रयोग में लाई जाती है। उत्पादन लेआउट वहाँ प्रयोग किया जाता है जहाँ मशीनें, महंगी मशीनें प्रयोग में लाई जाती है। अगला क्वेश्चन है उत्पादन में लेआउट प्रयोग में लाया जाता है तेजी से एवं सतत उत्पादन के लिए। उत्पादन लेआउट प्रयोग में लाया जाता है तेजी से एवं सतत उत्पादन के लिए। अगला क्वेश्चन है कि प्रक्रम लेआउट सबसे उपयोगी है जहां अमानक यूनिटों को कम मात्रा में उत्पादन करना होता है दस्ता को सुधारने के लिए। हमारा आंसर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कम इकाई लागत प्राप्त की जा सकती है उत्पादन लेआउट के द्वारा। कम इकाई लागत प्राप्त की जा सकती है उत्पादन लेआउट के द्वारा। चलिए अगला क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। <clears throat> क्वेश्चन है कि जहाज तथा वायुयान निर्माण उद्योग के लिए लेआउट प्रयोग किया जाता है स्थिर स्थिति लेआउट, स्थिर स्थिति लेआउट प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पदार्थों को प्रक्रम निरीक्षण के अनुक्रम तथा पदार्थ निष्पादन को छोड़कर अन्य सभी सक्रियाओं से इस ग्राफ के द्वारा बिंदुओं को प्रदर्शन कर परिचय कराया जाता है, यानी सक्रिय प्रक्रम चार्ट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन अभि अभिन्यास को कहते हैं रेखा अभिन्यास। उत्पादन अभिन्यास को कहते हैं रेखा अभिन्यास। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उत्पाद अभिन्यास का उपयोग किया जाता है बृहत उत्पादन में। बृहत उत्पादन में उत्पादन अभिन्यास का उपयोग किया जाता है बृहत उत्पादन में। चलिए अगला क्वेश्चन है कि लागत साम्य विश्लेषण में कुल लागत में सम्मिलित है स्थिर प्लस चार लागत, स्थिर प्लस चार लागत है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि ऐसे पदार्थ जो उत्पादन के अभिन्न अंग के रूप में उत्पादन के साथ प्रयुक्त होते हैं उन्हें कहते हैं प्रत्यक्ष पदार्थ। क्या कहते हैं उन्हें? प्रत्यक्ष पदार्थ कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष पदार्थों को कहते हैं उत्पादीय पदार्थ। प्रत्यक्ष पदार्थों को कहते हैं उत्पादीय पदार्थ। अगला क्वेश्चन हमारा है कि प्रत्यक्ष पदार्थ पर खर्च किए जाने वाला धन ही होता है प्रत्यक्ष पदार्थ लागत। प्रत्यक्ष पदार्थ पर खर्च किए जाने वाला धन ही होता है प्रत्यक्ष पदार्थ लागत। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ऐसे पदार्थ ऐसे पदार्थ जो उत्पादन के अभिन्न अंग के रूप में प्रयुक्त नहीं किंतु उत्पादन प्रक्रिया में उन पदार्थों की आवश्यकता पड़ती है और जो उत्पादन के नियंत्रण में खर्च हो जाते हैं कहलाते हैं अप्रत्यक्ष पदार्थ। क्या कहलाता है? अप्रत्यक्ष पदार्थ कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि कोयला, तेल, रेल मार्ग, ग्रीस होते हैं अप्रत्यक्ष, यानी अप्रत्यक्ष में अगर आता है तो कोयला, तेल, रेल मार्ग अगर ग्रीस रहता है तो अप्रत्यक्ष पदार्थ हमारा होता है ये। अगला क्वेश्चन है कि अप्रत्यक्ष पदार्थ पर खर्च किए जाने वाला धन ही होता है अप्रत्यक्ष पदार्थ लागत।
अगला क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष श्रम को कहा जाता है प्रचालन श्रम। प्रत्यक्ष श्रम को कहा जाता है प्रचालन श्रम। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी मशीन का उपकरण के मूल्य एवं दक्षता में समय के साथ आने वाली कमी को कहते हैं मूल्य ह्रास। क्या बोलते हैं? मूल्य ह्रास बोलते हैं। किसी मशीन या उपकरण के मूल्य एवं दक्षता में समय के साथ आने वाली कमी को कहते हैं मूल्य ह्रास कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है प्रतिशत प्रतिशत का सब कूलिंग क्या होता है? प्रशीतन प्रभाव बढ़ाता है। प्रतिशत का सब कूलिंग जो हमारा है प्रशीतन प्रभाव बढ़ाता है। अगला क्वेश्चन है कि रूम एयर कंडीशनर नियंत्रित करता है वायु की आर्द्रता तथा तापमान को, वायु की आर्द्रता तथा तापमान को नियंत्रण करता है। अगला क्वेश्चन है कि एक आदर्श रेफ्रिजरेंट का उबाल बिंदु होता है निम्न, निम्न होता है, बहुत सारे होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जब वायु को गर्म करते हैं तो संबंधित आर्द्रता घटता है। क्या होता है? जब वायु को गर्म करते हैं तो संबंधित आर्द्रता उसका घटता है। अगला क्वेश्चन है कि सब कूलिंग के प्रभाव से रेफ्रिजरेशन की पावर खपत कम हो जाती है। सब कूलिंग के प्रभाव से रेफ्रिजरेशन की पावर खत्म खपत कम हो जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सुपर हीटिंग के प्रभाव से कंप्रेसर का कार्य बढ़ जाता है। क्या है? कंप्रेसर का कार्य बढ़ जाता है किससे? सुपर हीटिंग के प्रभाव से। अगला क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि वेपोराइजेशन, वेपोराइजेशन का कार्य क्या है? उष्मा की मात्रा शोषित करना। वेप्रो, वेपोराइजेशन का कार्य है उष्मा की मात्रा शोषित करना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अमोनिया वाष्प, वाष्प से अनावश्यक पानी की वाष्प रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है एनालाइजर। अमोनिया वाष्प से अनावश्यक पानी की वाष्प रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है एनालाइजर। अगला क्वेश्चन है कि भिन्न भिन्न प्रकार के गैस के गंध को समाप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है कार्बन फिल्टर का, कार्बन फिल्टर का। अगला क्वेश्चन है कि छत से वायु सप्लाई करने के लिए प्रयोग किया जाता है सीलिंग डिफ्यूजर का, सीलिंग डिफ्यूजर का प्रयोग किया जाता है। छत से वायु सप्लाई करने के लिए प्रयोग किया जाता है सीलिंग डिफ्यूजर का। चलिए अगला क्वेश्चन है कि रूम एयर कंडीशनर वायु की आर्द्रता के अलावा किसे नियंत्रित करता है? तापमान को नियंत्रित करता है। रूम एयर कंडीशनर वायु की आर्द्रता को अलावा किसे नियंत्रित करता है? तो तापमान को नियंत्रण करता है। अगला क्वेश्चन है ठंडक की मात्रा को किससे रेगुलेट किया जाता है? थर्मोस्टेट, थर्मोस्टेट से।
कंडीशनर से, कंडीशनर में पानी के बहाव के दिशा और रेफ्रिजरेंट के बहाव की दिशा होती है एक दूसरे के विपरीत, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि रेफ्रिजरेटर कार्य करता है एसी पावर सिस्टम पर। रेफ्रिजरेटर कार्य कर सकता है एसी पावर सिस्टम पर कार्य कर सकता है वो। अगला क्वेश्चन हमारा है वेपर एवराइजेशन एब्जॉर्प्शन सिस्टम का सिद्धांत क्या है? अमोनिया और पानी बहुत सरलता से घुल जाता है और ताप प्रक्रिया को सम्मिलित करता है दोस्तों। चलिए इसी साथ अगला क्वेश्चन पे हम लोग ध्यान देते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि सब कूलिंग के प्रभाव से क्या होता है? रेफ्रिजरेशन, रेफ्रिजरेशन की पावर खत्म खपत हो जाती है। सब कूलिंग के प्रभाव से रेफ्रिजरेशन की पावर खपत, खपत कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है कि सुपर हीटिंग के प्रभाव से क्या होता है? सुपर हीटिंग के प्रभाव से कंप्रेसर का कार्य बढ़ जाता है, कंप्रेसर का कार्य बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि वेपोराइजेशन का कार्य है क्या भाई? उष्मा की मात्रा अवशोषित करना, उष्मा की मात्रा अवशोषित करना। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अमोनिया वाष्प से अनावश्यक पानी की वाष्प रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है एनालाइजर। एनालाइजर अमोनिया वाष्प से अनावश्यक पानी की वाष्प रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है एनालाइजर। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अवशोषण विधि में प्रेशर कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है हाइड्रोजन। क्या किया जाता है? हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि अमोनिया वेपर को शुष्क करने वाले भाग को कहते हैं रेक्टिफायर। क्या बोलते हैं? रेक्टिफायर बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है कि इन्वेपोरेटर शोषित करता है गुप्त उष्मा। इवे इवेपोरेटर शोषित करता है हमारा गुप्त उष्मा। अगला क्वेश्चन है एब्जॉर्ब एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम में एब्जॉर्बेंट होता है लिथियम ब्रोमाइड का। क्या है? लिथियम ब्रोमाइड का। चलिए दोस्तों आज का इतना ही क्वेश्चन था, जो कि सारा का सारा क्वेश्चन रेलवे लोको पायलट सहायक में पूछा गया क्वेश्चन था। एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवाया था मैं आपको। चलिए इसी तरह मैं आपको लोग के लिए वीडियो अपलोड लाते रहूँगा, एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करवाते रहूँगा। चलिए हमारे ITI GUIDELINE की तरफ से सभी को थैंक्स, धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह आप लोग के लिए मैं हमेशा तैयारी कराते रहूँगा, आप तैयारी करते रहें। थैंक यू, बाय बाय। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।